Hello everyone, welcome back to my channel Tanu Arts Vlog. देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इजी डिज़ाइन लेकर आई हूँ। देखिए ये डिज़ाइन, ये डिज़ाइन आपका सिक्स रो का है। आपको सिक्स रो रिपीट करते जाना है अपनी पूरी प्रोजेक्ट में। इस डिज़ाइन को आप स्वेटर में, cardigan में, jacket, bandi, आप किसी भी प्रोजेक्ट में बनाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। यह बैक साइड से देखिए ऐसा दिखता है और फ्रंट साइड देखिए। आज मैं आपको यही डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ कि इस डिज़ाइन को आप खुद से कैसे बनाएंगे। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को भी subscribe कीजिए और subscribe करके नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कीजिए ताकि आपको हर New Video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए ये डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको बॉर्डर के बाद फ्रंट साइड से स्टार्ट करना है। देखिए मैं इसमें एज स्टिच कर ली हूँ। टोटल सिक्सटीन फंदे हैं इसमें। आपका वन डिज़ाइन में सिक्स फंदे लग रहे हैं। देखिए सिक्स फंदे, फिर सिक्स फंदे, इस तरीके से आपको फंदे डालना है। आपको फर्स्ट रो फ्रंट साइड से बीनना है। आपको फोर फंदे उल्टा बीनना है। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए। फोर फंदे उल्टा, फिर आपको ऊन पीछे करके टू फंदे सीधा बीनना है। देखिए यही सिक्स फंदा आपको रिपीट करना है फर्स्ट रो में। फोर फंदे उल्टा और टू फंदे सीधा। फिर आप ऊन पीछे कीजिए और टू फंदे सीधा बीन लीजिए। देखिए फिर ऊन आगे कीजिए और फोर फंदा उल्टा बीन लीजिए।
देखिए आपका फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से फर्स्ट रो बीनना है। सेकेंड रो देखिए बैक साइड से, आपको सेकेंड रो में बैक साइड से टोटल फंदे को उल्टा बीनना है। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए बैक साइड से। देखिए आपका सेकेंड रो भी कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से बीनना है सेकेंड रो। थर्ड रो देखिए फ्रंट साइड से, आपको थर्ड रो में थ्री फंदे उल्टा बीनना है। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए। फिर आपको ऊन पीछे करना है। देखिए टू फंदे को क्रॉस करना है। देखिए इस दोनों फंदे को स्लिप कीजिए, उल्टा बीना हुआ फंदा इस पे डालिए और सीधा बीना हुआ इस पे। देखिए इस तरीके से आप क्रॉस कर लीजिए और सीधा बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से ये उल्टे फंदे को भी क्रॉस करके आप सीधा बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से इस साइड भी आपको इसी तरीके से क्रॉस करना है। देखिए इस फंदे को इस कांटे पे और इस फंदे को इस कांटे पे, देखिए इस तरीके से। फिर आप बीन लीजिए। देखिए आपको इस तरीके से बीनना है। फिर आप ऊन आगे करके टू फंदा उल्टा बीन लीजिए। देखिए फिर आप ऊन पीछे कीजिए। जैसे आप यहाँ पे क्रॉस किए वैसे ही आपको करना है। देखिए देखिए इस तरीके से। फिर आप सीधा बीन लीजिए क्रॉस करके। अगर आपको कुछ भी समझने में प्रॉब्लम आ रहा हो तो आप कमेंट करके पूछिए कि आप कहाँ समझने में परेशानी हो रही है। देखिए इस तरीके से क्रॉस करना है। देखिए आपको फोर फंदा सीधा बीनना है और ऊन आगे करके लास्ट के थ्री फंदे उल्टा बीन लीजिए। देखिए आपका थर्ड रो कंप्लीट हो गया है। फोर्थ रो देखिए बैक साइड से आपको फोर्थ रो में टोटल फंदे बैक साइड से उल्टा बीनना है। आपको बैक साइड से हर रो में उल्टा ही बीनना है। आपको सिर्फ फ्रंट साइड से ही डिज़ाइन बनाना है। देखिए आपका फोर्थ रो कंप्लीट हो गया है। फिफ्थ रो देखिए फ्रंट साइड से आपको फिफ्थ रो में टू फंदे उल्टा बीनना है। देखिए और आपको वन फंदे उल्टा बीना हुआ क्रॉस करना है। देखिए इस तरीके से उल्टा बीना हुआ आपको इस कांटे पे डालना है और सीधा बीना हुआ इस कांटे पे। देखिए इस तरीके से। फिर आप इस कांटे पे डालिए और ऊन पीछे करके सीधा बीन लीजिए। देखिए आपको इस तरीके से बीनना है। फिफ्थ रो देखिए आपको फोर फंदे सीधा बीनने के बाद इस साइड भी आपको क्रॉस करना है। देखिए वन फंदे उल्टा बीना हुआ इस पे और सीधा बीना हुआ इस कांटे पे। देखिए इस तरीके से डालिए और इस टू फंदे को भी सीधा बीन लीजिए।
देखिए आपका सिक्स फंदा सीधा बीना गया है और इस साइड भी आपको इसी तरीके से बीनना है सिक्स फंदे। देखिए आप इस तरीके से बीन लीजिए। देखिए। देखिए आपका सिक्स फंदा कंप्लीट है, सीधा बीना हुआ है। आपको बस फर्स्ट और लास्ट में टू फंदा उल्टा बीनना है। देखिए फिफ्थ रो में देखिए आपका फिफ्थ रो कंप्लीट हो गया है। सिक्स रो देखिए बैक साइड से आपको सिक्स रो में टोटल फंदे उल्टा बीनना है बैक साइड से। देखिए आपका सिक्स रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से बीनना है सिक्स रो। यही सिक्स रो आपको रिपीट करते जाना है अपनी पूरी प्रोजेक्ट में। देखिए अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। अगर आप अभी तक मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।